अस्सलाम friends and welcome to my channel love and food. Winter का सीज़न हो और gajarkahalwa ना बने, ये तो हो ही नहीं सकता। तो चलिए आज हम भी बनाते हैं gajarkahalwa. पर हाँ, हमारा जो हलवा है ये बनेगा विद अ twist. Twist ये है कि हम बनाएंगे shahi gajarkahalwa, बिल्कुल हलवाई स्टाइल, बिल्कुल शाही style. And I am sure एक बार बनाने के बाद आप हर बार यही मेथड यूज़ करेंगे gajarkahalwa बनाने के लिए। इसके सारे Ingredients मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिए हैं। तो चलिए देखते हैं हम ये झटपट सी रेसिपी।
मैंने एक हैवी बॉटम पैन ले लिया है और उसमें 1 टेबलस्पून घी डाल दिया है। मैं काउ घी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी होता है। अब इसमें मैंने 1 चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है। इलायची पाउडर डालते ही हम इसमें हमारे जो गाजर हमने कीस के रखे हैं वो डाल देंगे। मैंने 750 ग्राम्स गाजर लिए हैं। अब इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पे 2 से 4 मिनट के लिए हम पका लेंगे। बीच-बीच में हिलाते रहेंगे हम इसे ताकि ये नीचे जल ना जाए। फ्लेम ज़्यादा फास्ट मत रखिए, मीडियम फ्लेम ठीक रहेगी। देखिए कितने अच्छे से ये हो गया है 4 से 5 मिनट में। अब इस समय मैं इसमें 1 कप दूध डाल दूंगी। दूध डालने के बाद भी हमें इसे 5 से 6 मिनट के लिए पका देना है। ढक के पकाइए बट बीच-बीच में हिलाते रहिएगा। देखिए दूध पूरा हमारा इसमें सोख हो गया है। अब इसमें हम शुगर डालेंगे। मैंने 4 टेबलस्पून शुगर ली है क्योंकि मेरे घर में मीठा थोड़ा कम खाते हैं। वैसे आप आपके टेस्ट के हिसाब से ज़्यादा या कम शुगर ले सकते हैं। अब हमारी शुगर भी जो है वो अच्छी तरह से पक गई है। अब मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें मैं 2 टेबलस्पून घी डाल रही हूँ। जी हाँ, अगेन मैं काउ घी यूज़ कर रही हूँ। और मैंने कुछ Dry fruits कट करके रखे हैं, जैसे कि काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट और कुछ काजू के बड़े-बड़े पीसेस भी हाफ करके रखे हुए हैं। ये सारे Dry fruits मैं इस घी में डाल दूंगी। हल्का सी इसे फ्राई करेंगे, हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस इसे एक हल्का सी टॉस करना है, फ्राई कर लेना है। देखिए बिल्कुल इसी तरह इसे हल्का सी रोस्ट करने के बाद में हम इसे डाल देंगे हमारे गाजर का जो हमने हलवा बना के रखा है उसमें।
बिल्कुल इसी तरह से। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे हम दोबारा से पकने के लिए रख देंगे और दो से तीन मिनट के बाद हम अपना गैस बंद कर देंगे। हमारा गाजर का जो हलवा है रेडी है। सेम उसी पैन में मैं एक टेबलस्पून घी डालकर और ये मावा यानी कि खोया जो होता है वो मैंने हंड्रेड ग्राम्स इसमें डाल दिया है। मैंने दो टेबलस्पून के करीब Milk के अंदर Saffron भिगा के रखा था, एक अच्छा सा येलो कलर के लिए और एक अच्छा सा सौंधा सा एक टेस्ट आने के लिए। बस वो Milk भी मैं इस खोए में ऐड कर दूंगी और इसे हमें एक से दो मिनट एकदम धीमी आंच पे, एकदम हल्की आंच के ऊपर हमें इसे पकाना है। देखिए इसकी प्लेटिंग, मैंने gajarkahalwa ले लिया है और ये जो खोया हमने फ्राई किया था ऊपर से आप ये रख लीजिए। देखिए आ गया ना बिल्कुल सा शाही इफेक्ट। मैं इसे डिश आउट करके आपको बताती हूँ। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए ये कितना लाजवाब, कितना हेल्दी बना है।